काफ़ी लोगों की शिकायत होती है कि जैसे सबकी रोटियाँ फूल जाती हैं ना, हम दूसरों की देखते हैं फूली फूली बनती हैं, वैसे हमारी नहीं फूल पाती। और अगर फूल भी गई बाई चांस तो कहीं से आधी फूली है, कहीं से नहीं फूली है, पिचकी हुई है। और अगर ये सोच कर रख दें थोड़ी देर बाद खाएंगे तो उतनी सॉफ्ट भी नहीं रहती हैं। तो अगर आपके साथ ऐसा होता है ना तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबा दें, इससे मैं आगे से जो भी नई वीडियो डालूँ ना उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अब देखिए आटा तो हमें उतने ले लेना है जितना हमारे घर में लोग हैं, जितना हमें रोटी बनानी है, ठीक है। तो मैंने एक कटोरी आटा लिया है और एक गिलास में पानी ले लिया है। अब पानी को ऐसा नहीं है हमें एक साथ डाल देंगे और फिर गुथते रहेंगे आराम से, इस तरीके से करोगे ना तो आपकी रोटियाँ ना तो कभी सॉफ्ट बनेंगी और ना ही कभी फूली हुई बनेंगी। छोटी छोटी सी बातों का ध्यान रखेंगे तो फिर रोटियां बहुत ही अच्छी बनेंगी, जैसे सबकी बनती है ना फूली हुई, उसी तरीके की। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैं आटे को गूँथ लूँगी। और देखिए आटा जब भी गूँथे ना थोड़े बड़े बर्तन में गूँथिएगा, इससे क्या होता है हाथ अच्छे से चल पाता है और जो आटा है वो बहुत ही सॉफ्ट गुथता है। जितना सॉफ्ट आटा होगा, जितना अच्छा आटा आपका गुथेगा, उतनी ही अच्छी रोटियां भी बनेंगी। ऐसा नहीं है कि आटा हम उबड़ खाबड़ ऐसे ही गुथ के रख देते हैं और रोटियां बिल्कुल सॉफ्ट बन जाए, नहीं, रोटियां सॉफ्ट तभी बनती हैं तब आपका आटा गुथा हुआ अच्छा होता है। अब देखिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल रही हूँ एक साथ, मैंने बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डाला है। और आटे को हमें बिल्कुल ही टाइट रखना है, जैसे पूड़ियों के लिए गुथता है ना, हो सके तो उससे भी थोड़ा टाइट रखिए। तो अभी ये जो आटा है ये बिल्कुल भी अच्छे से नहीं गुथा है, बिल्कुल ये अलग बिखर भी रहा है और इसमें क्रैक्स भी आपको दिखेंगे, लेकिन आटा बिल्कुल समेट गया है, ठीक है, बिखरा हुआ नहीं है अब। तो थोड़ा सा मैंने पानी लिया है हथेली में एकदम और उसको डाला है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा नहीं डालना, सिर्फ ऐसे पाँच से छः बूंद के बराबर पानी बहुत है डाला है। और इसको हम अच्छे से मलेंगे। मलना कैसे है, ये जो हमारी हथेली होती है या तो आप इस तरीके से मल सकते हैं या जो मुट्ठी होती है इस तरीके से। इससे क्या है, आटा बहुत ही अच्छे से मलता है और आटा बहुत ही सॉफ्ट बनता है। देखिए इस तरीके से आप अगर आटा गूँथेंगे ना, जैसे मैं बता रही हूँ, चाहे आपका घर का पिसा हुआ आटा क्या होता है काफ़ी बार थोड़ा मोटा होता है, उससे जो रोटियां हैं वो उतनी सॉफ्ट नहीं बनती हैं, थोड़ी दरदरी सी बनती हैं और थोड़ी काली भी बनती हैं, ठीक है। तो और कभी-कभी क्या होता है जल भी बहुत जल्दी जाती हैं। तो अगर आप इस तरीके से आटे को गूँथेंगे तो आपकी रोटियां एकदम सफ़ेद सफ़ेद और एकदम soft soft फूली हुई बनेंगी। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको अच्छे से मल लेंगे। अब मलना कब तक है, जितना मल सकते हैं ना उतना मलिए, जितनी अच्छी रोटी खानी है उतना ही आपको आटे को मलना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा देर नहीं मलना। देखिए जितने टाइट हाथों से आप गूँथेंगे ना उतनी ही जल्दी आपका आटा सॉफ्ट गुथ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आटा बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट गुथ चुका है, पाँच से छः मिनट लगे हैं सिर्फ, लेकिन सॉफ्ट हाथों से गूँथेंगे ना तो टाइम लगेगा। अब यहाँ पे जो हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट है ना, जिसकी वजह से हमारा आटा बहुत सॉफ्ट और फूली हुई रोटियाँ बनेंगी, तो वो हमें एक चुटकी इसमें बेकिंग सोडा डालना है। इससे हमारी रोटियाँ बहुत ही सॉफ्ट और फूली हुई बनेंगी। तो बस आटा गूँथ करके तैयार है, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी कोई भी क्रैक नहीं है।
नमक डालना चाहते हैं तो आप बेकिंग सोडा डालने के बाद में डाल सकते हैं। इस ट्रिक से आपकी रोटियाँ अगर सुबह से शाम तक भी रखी हैं या शाम की सुबह तक भी रखी हैं ना, तो भी बिल्कुल भी उनमें कड़कपन नहीं आएगा, बहुत ही नरम, बहुत ही सॉफ्ट रहेंगी। आप उनको जब चाहे खा सकते हैं और बहुत ही फूली हुई बनेंगी, जो कि सभी को बहुत पसंद आएंगी।